ये जो R.N.I. Inter College संस्था है, ये यहीं के लोगों की है।
हमारे यहाँ के जो एडी हैं मिस्टर जोशी जी, उन्होंने श्री भिक्कम सिंह प्रधानाचार्य उनको हमारे यहाँ प्रबंध संचालक नियुक्त करके भेज दिया।
विक्रम सिंह तो सबसे बड़ा एक राक्षस हो रहा है आज के टाइम पे, जो पूरे गिरोह को चला रहे हैं ये।
ये पूरा का पूरा नेक्सस ऐसा है कि इनका सिस्टम ये है कि प्रबंध संचालक नियुक्त हो और अगर आपके यहाँ कोई पोस्ट है तो उसको फटाफट भरो।
और इसके पीछे कुछ स्कूल के प्रबंधक और प्रधानाचार्य भी मिले हैं। चेतावनी देना चाहता हूँ कि इस संस्था से दूर रहें। यदि इस, ये संस्था हमारी माँ जैसी है, यदि इस पे इन्होंने अपनी आँखें दिखाई, हम आँख निकालने का काम करेंगे।
वजह क्या है गिरोह की? कोई इंटेंशन होती है ना कुछ भी करने की।
टेंशन सिर्फ यही है, इन संस्थाओं को कब्जा करना, इनमें जो वैकेंसी है उनमें अपने चेहतों को बिठाना।
नमस्कार, स्वागत है आपका Newswala Network में। अभी हम Bhagwanpur में हैं, R.N.I. Inter College में प्रेस कॉन्फ्रेंस है। जो शिक्षक होते हैं उनको भगवान का रूप माना जाता है और जो विद्यालय है उसको भी कहीं ना कहीं मंदिर से तुलना की जाती है। लेकिन और यहाँ पे एक जो प्रकरण सामने आया है उसमें एक सवालिया निशान खड़ा हो गया है, किस पे अभी बात कर लेते हैं। सर, आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, क्या इसका रीज़न क्या है, कारण क्या है, क्यों बुलानी पड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस?
प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए बुलानी पड़ी है, हमारे यहाँ नियमानुसार उपयुक्त चुनाव कराने के बाद प्रबंध प्रबंध समिति इस कॉलेज का कार्यभार देख रही है, उसमें कहीं से कहीं तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी इन्होंने क्या किया, और ये 2022 में इलेक्शन हुआ था, अब 2025 में होगा, हर तीन साल बाद इलेक्शन होता है। इसमें हम लोगों को 5/10/2024 का एक पत्र मिलता है, जिसमें हमारे यहाँ के जो एडी हैं मिस्टर जोशी जी, उन्होंने श्री भिक्कम सिंह प्रधानाचार्य उनको हमारे यहाँ प्रबंध संचालक नियुक्त करके भेज दिया, जो हमारे यहाँ सात तारीख की सुबह दस बजे आके बैठ जाते हैं कि मैं यहाँ का प्रबंध संचालक हूँ। इसकी जानकारी ना हमारे प्रबंधक को है, ना हमारी पूरी कमेटी को है, और किसी को भी नहीं थी। लेकिन प्रबंध संचालक हमारे यहाँ सम्मानित सदस्य आता है गवर्नमेंट की तरफ से नियुक्त होकर के। अब उन्होंने प्रेशर बना करके हमारे प्रधानाचार्य से कहा कि हमें ज्वाइन कराइए अभी, जबकि प्रबंध समिति को भंग करने का भी कोई आदेश उन्होंने नहीं दिया। किसी तरह का कोई कागज, कोई वार्तालाप हमारे से नहीं हुई, ना कोई पत्रावली हुई।
सर, जो श्री भीकम सिंह जी हैं अभी वर्तमान में कहाँ कार्यरत हैं वो?
ये सिकंदरपुर भैंसवाल में गवर्नमेंट Inter College है, उसमें प्रिंसिपल हैं। अभी कल भी कुछ उनके खिलाफ कंप्लेंट आई है, जिसका मैंने वीडियो देखा हैगा।
वहाँ पर उनके जो लोकल सिकंदरपुर के लोग हैं, उन लोगों ने कोई कंप्लेंट उनके खिलाफ डीजी मैडम को करी है। उसके मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं है, वो एक मैंने वीडियो देखा था। अब उसके बाद क्या होता है कि ये पूरा का पूरा नेक्सस ऐसा है कि इनका सिस्टम ये है कि प्रबंध संचालक नियुक्त करो और अगर आपके यहाँ कोई पोस्ट है तो उसको फटाफट भरो और उसके बाद प्रबंध संचालक हट जाता है और उसके जगह फिर मैनेजिंग कमेटी आ जाएगी।
सर नियुक्ति सर नियुक्ति की बात कर लें तो एक अपने आप में बहुत ही एक ज़िम्मेदारी वाला पद है तो एक इसकी पूरी प्रॉपर एक प्रक्रिया होती है नियम नियम अनुसार तो यह पूरे हुए वो जो इसके पैरामीटर्स थे।
इसके पैरामीटर में एक्चुअली में क्या था कि इसमें दो नियुक्ति होनी थी हमारे यहाँ टीचर की, दोनों में और एक क्लर्क की। उसमें हमें किसी से कंप्लेंट ये मिली कि आप लोग जो नियुक्ति कर रहे हैं उसमें रोस्टर का पालन नहीं हो रहा। तो हमने क्या करा, हमने ये अभी की दस दिन पुरानी घटना है।
सर कौन से वर्ष की घटना है ये?
तो जैसे ही हमें ये पता चला, हमने जो है एक तारीख को इसका एक लेटर बना करके जिला विद्यालय जिला शिक्षा अधिकारी को दे दिया कि हम लोग ये पोस्ट स्थगित कर रहे हैं, अगर रोस्टर का पालन नहीं है तो हम लोग इनको नहीं रखेंगे, क्योंकि कल को फिर कोई आदमी कोर्ट जाएगा, ये हमारे लिए परेशानी का कारण बन जाएगा। हमने ये अखबार में, अमर उजाला में भी और ये आपका राष्ट्रीय सहारा और हिंदुस्तान, तीनों अखबार में ये प्रेस नोट हमने निकाल दिया था, विज्ञप्ति निकाल दी और ये पोस्ट हमने स्थगित कर दी कि जब तक हम लोग सेटिस्फाई नहीं होंगे तब तक हम इनको भर्ती नहीं करेंगे अपने यहाँ। अब उसके बाद जो है हमें नहीं पता क्या हुआ, पाँच तारीख को बस ये विक्रम सिंह जी आ गए और ये एक लेटर लेकर आ गए, जी मुझे ज्वाइन कराओ। और इनका पर्पज कुछ नहीं है, ये नियुक्ति का पर्पज, हम कह रहे हैं ये नियुक्त रहे हैं हमारे यहाँ, लेकिन नियुक्ति नहीं करेंगे, इनकी पावर सीज की जाए, गवर्नमेंट इनकी पावर सीज करेगी, ये नियुक्ति नहीं करेंगे बस, और इनकी एसआईटी जांच हो।
सर विक्रम सिंह जी की नियुक्ति को लेकर कोई पत्राचार के माध्यम से आपको सूचना दी गई कोई पहले?
कोई किसी तरह की सूचना नहीं है हमारे पास। हमारे
विक्रम विक्रम सिंह जी कोई वहाँ से जैसे प्रधानाचार्य के पद पे हैं, वहाँ से कोई रिलीविंग लेटर लाए अपना वहाँ से कि वहाँ से वो पद से रिलीव हो गए हैं, क्योंकि एक आदमी टेक्निकली एक पद पे ही रहेगा ना।
ये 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 पद ऐसा नहीं है कि इसके लिए उन्हें रिलीविंग की ज़रूरत हो, ये गवर्नमेंट जो है एक्स्ट्रा सेवाएं करने के लिए उनको कहती है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, हर जगह पूरे जिले के अंदर दो तीन तो चुनाव अधिकारी हैं, वही इलेक्शन कराते हैं, वही पूरे जिले की जांच करते हैं। हमारे जो जिला शिक्षा अधिकारी हैं उनके पास भी तीन ही अधिकारी हैं, उन्हीं को शिक्षा अधिकारी उनको जांच देंगे, उन्हीं से इलेक्शन कराएंगे, उन्हीं को प्रशासक नियुक्त करेंगे, जिला विद्या मतलब प्रबंध संचालक भी उन्हीं को नियुक्त करेंगे। ऐसा क्या पूरे जिले के अंदर कोई अधिकारी नहीं है?
सर हमारे संज्ञान में आया है कुछ दिन पहले एक कंप्लेन हुई थी, उसके दीपा वर्मा नाम बताया जा रहा है, उनके बिहाफ पे उनका हवाला देके कुछ जांच हुई थी, कितनी सच्चाई है इस बात में?
ये जून में किसी मतलब एक हमारे यहाँ पर आरटीआई के नाम से देती हैं दीपा वर्मा, उन्होंने कोई कंप्लेंट करी हमारे स्कूल की, जी आपका चुनाव ठीक नहीं है। वो कंप्लेंट लेके एडी महोदय हमारे यहाँ आए थे और यहाँ आकर के हमने उनको एक एक पेपर दिखाया, सारे कागज़ उनको बाई हैंड दिए, रिसीविंग को कोई देता नहीं है अधिकारी इस तरह से, वो सारे पेपर लेके चले गए। हमने उस पूरे सेट की वो रजिस्ट्री भी करी है उनको। ये सब करने के बाद जब वो सेटिस्फाई होकर यहाँ से चले गए, उसके बाद वो मामला शांत हो गया। हमने कहा अब तो सब काम हो गया, ख़त्म हो गया। लेकिन हम दीपा वर्मा से मिले, मैंने कहा भाई आप ये बताओ आपने ये हमारी कंप्लेंट क्यों करी? तो दीपा वर्मा ने मुझे रिटर्न में दिया लिख करके, मैंने कोई कंप्लेंट नहीं करी और ये कंप्लेंट उन्होंने पूरा लेटर बना के दिया मेरे को और इस लेटर को भी हमने उनको रजिस्ट्री कर दी, एडी महोदय को रजिस्ट्री कर दी कि जी उन्होंने मना कर दिया, हमने कोई लेटर ऐसा नहीं दिया, ये जिसने भी लेटर दिया है ये फॉल्स कंप्लेंट है। हमें लोगों ने कहा जी आप इसके खिलाफ एफआईआर कराओ, ये कराओ। हमने कहा यार एक लेडी, हम क्या एफआईआर कराएँ उनके खिलाफ और क्या एडी के खिलाफ एफआईआर कराएँ। हम शांत होकर बैठ गए। लेकिन इन्होंने इसका मिसयूज़ करके हमारे को ये पाँच तारीख को ये एडमिनिस्ट्रेटर ने यहाँ पे नियुक्त करके भेज दिया। फिर अगले दिन हमारे प्रधानाचार्य ने भिक्कम सिंह जी को, जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं, उन्हें लेटर बना के दिया कि सर आप हमारे यहाँ ज़रूर प्रबंध संचालक नियुक्त हुए हैं, लेकिन उससे पहले आप हमें जो हमारी कमेटी भंग हुई है उसका बाई पोस्ट हमें लेटर ला के दें। जब तक बाई पोस्ट एडी के यहाँ से हमारे यहाँ लेटर नहीं आएगा, हम ये मान के चलेंगे कि हमारी प्रबंध समिति भंग हुई नहीं है। प्रबंध समिति के भंग होने का सीधा सीधा रास्ता यह है कि एडी प्रबंध समिति भंग करे, उससे पहले हमें सुने। जब तक वो हमारे सुनेंगे नहीं, हमारे पॉइंट पे डिस्कस नहीं करेंगे, हमारे साइन कहीं नहीं है, तो उन्होंने कैसे प्रबंध समिति हमारी भंग कर दी? और भंग कर दी तो भंग करने का लेटर भी हमें नहीं दिया और सीधा आपने एक नियुक्त करके भेज दिया प्रबंध संचालक हमारे यहाँ। और एक ऐसी चीज पता चली है जिसका हमारे से कोई मतलब नहीं है, किसी से कोई मतलब नहीं है। वो गवर्नमेंट का लेटर एक प्राइवेट आदमी के पास चला जाता है, वो केविट डालने चला जाता है कोर्ट में। जो आदमी जो एडी लेटर सीओ को लिख रहा है वो बिल्कुल कॉन्फिडेंशियल लेटर होता है। उस लेटर के ऊपर केविड आ गया, हमारे पास कोविड आ गया कि जी केविड डाल दिया किसी ने, अगर आप इसके खिलाफ हाई कोर्ट जाओगे तो आपको इसको सुनना पड़ेगा आदमी को भी। अरे हमें तो दिया नहीं आपने कोई लेटर, और एक थर्ड पार्टी के पास लेटर है वो केविड डाल रहा है। मतलब आप ये देखिए भ्रष्टाचार की कोई लिमिट तो हो, कहीं तो भ्रष्टाचार जाके रुकेगा। पूरा नेक्सस बना के घेर दिया इसको, पूरी चोर बाजारी और सब काम पैसे का।
सर, सर कैविट में अगर आप नाम खोलना चाहें तो किसके द्वारा वो डाला गया?
ये कोई महावीर जी हैं, हम तो जानते नहीं इनको, हमारी कोई मुलाकात नहीं है और इनका इस संस्था से भी कोई लेना ये रहा। ये पुराने नारसन स्कूल के प्रधानाचार्य हैं, इनसे मेरा कोई लेना देना नहीं है, इस संस्था का कोई लेना देना नहीं है, हम जानते नहीं है इनको, इनका संस्था से कोई मतलब नहीं। ये केविट क्यों डाल रहे भाई, जिसका कम से कम केविट डालेगा वो संस्था का कर्मचारी हो, संस्था का कोई जो शिकायत करता हो वो
दर्शकों को मैं बताना चाहता हूँ कैविट का मतलब यह है कि अगर जो है, जो यहाँ की संस्था है, यहाँ के जो पदाधिकारी हैं, अगर वो जो प्रबंध संचालक नियुक्त है उसके खिलाफ हाई कोर्ट जाते हैं तो ये कैविट डाल के उन्होंने अपने आप को सुरक्षित कर लिया है कि उनको जो पार्टी बनाना मैंडेटरी हो गया है, बाय डिफ़ॉल्ट उनको पार्टी बनाना ही पड़ेगा। तो यह है कि कहीं ना कहीं जो सर क्या मानते हैं कि एक बड़ा षड्यंत्र देख रहे हो आप इसमें?
पूरा नेक्सस है भाई साहब, षड्यंत्र भी है, नेक्सस भी है, इसमें कुछ नहीं। आप ये बताइए कि यहाँ पर हम तो ये कह रहे हैं कि आप इसमें एसआईटी की जांच बिठवा दो, इससे बड़ी कुछ नहीं हो सकती। हम एक एक पेपर देंगे, एक एक चीज़ देंगे। आप जहाँ पे भी जाइए, अभी पता नहीं कौन सा स्कूल है, मैं बत, मुझे किसी ने बताया, फ़ोन करके बताया है वहाँ।
जी, हमारे साथ Rachit Agarwal जी हैं, इनसे भी दो शब्द बात कर लेते हैं।
भैया पहले तो मैं ये कहूँगा, ये जो R.N.I. Inter College संस्था है ये यहीं के लोगों की है और इस क्षेत्र के सभी व्यक्तियों की है। इसे हमारे पूर्वजों ने, हमारे मेंबरों ने, यहाँ के टीचर्स ने, यहाँ से अफसरों ने अपनी मेहनत से इसे बना रहे हैं। और कुछ जो पूरे इस ज़िले में एक गिरोह है जिसमें वर्तमान प्रधानाचार्य, पूर्व प्रधानाचार्य, पूर्व प्रबंधक और कुछ अधिकारी गण सब मिले हुए हैं, जो कि एक कहीं भी हर स्कूलों की प्रबंध समितियों को भंग करते हैं, अपने अधिकारियों को, चहेतों को नियुक्त करते हैं और वो वहाँ से उन्हें फ्लिप करते हैं। और
चहेतों की बात से याद है, Rachit Agarwal जी भी काफ़ी चहेते हो रखे हैं Bhagwanpur में, एक नामी चेहरा हो रखा है, चुनाव लड़ने की भी तैयारी है, कोई राजनीतिक षड्यंत्र तो नहीं मानते इसके पीछे?
भैया राजनीतिक षड्यंत्र कुछ नहीं है। देखो, रचित चाहे चेहरा अलग चीज़ है, हम इस संस्था से जुड़े हुए हैं। ये हर स्कूलों में इस तरीके का काम करते हैं। पूर्व में आठ दस स्कूलों में कर चुके हैं, भलस्वा स्कूल में, चुड़ियाला में, डेवी में और आपका बहबलपुर में, इकबालपुर में और महाराणा प्रताप एक नारसन है वहाँ पे भी, और के एल डी में चल रहा है। मतलब ये एक पूरा प्रकरण है, इसमें एक पूरा गिरोह शामिल है। हम तो माननीय मुख्यमंत्री जीरो टॉलरेंस सरकार से
सर वजह क्या है गिरोह की? कोई इंटेंशन होती है ना कुछ भी करने की?
इंटेंशन सिर्फ यही है, इन संस्थाओं को कब्जा करना, इनमें जो वैकेंसी है उनमें अपने चेहतों को बिठाना। एक करोड़ों रुपए का एक मोटा गेम चलता है जिसमें ऊपर से अधिकारी से लेके ईडी पोड़ी, जिला शिक्षा अधिकारी, नीचे के अधिकारी, ये सारे मिले हुए होते हैं। जो ये प्रिंसिपल जिन्हें ये नियुक्त करते हैं, तीन चार आदमी है जिन्हें हर, हर पूरे जिले में नियुक्ति मिलती है, यही आदमी इनका, इन, इनके उस पर काम करते हैं। और इसके पीछे कुछ स्कूल के प्रबंधक और प्रधानाचार्य भी मिले हैं। मैं अभी किसी का नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन जिस दिन हमारी संस्था बहाल होगी, मैं उन्हें चेतावनी देना चाहता हूँ कि इस संस्था से दूर रहें। यदि इस, ये संस्था हमारी माँ जैसी है, यदि इस पे इन्होंने अपनी आंखें दिखाई, हम आँख निकालने का काम करेंगे। हमारी संस्था ने चाहे चुनाव हो चाहे भर्ती प्रक्रिया हो, बिल्कुल नियमों में कर रखा है। एक गलत फहमी में ना रहे कि इन्होंने ऐसे ऐसे प्रधानाचार्य हैं जो आज स्कूलों को कब्जाने के लिए लग रहे हैं। ऐसे ऐसे पर, हमारे पूर्वज जमीन दे के चले गए, ये नए आदमी झूठी शिकायतों पर आके न कब्जा कर रहे हैं। और पैसा और लालची तो और है क्या? आप देखो Bhagwanpur हमारा स्कूल पूरा भ्रमण करके देखो कितना अच्छा बना हुआ है। सारा के सबसे ज़्यादा पूरे प्रदेश के अट्ठाईस सौ बच्चे हैं यहाँ पे, कभी कोई आरोप नहीं है, कुछ नहीं है। तो हमारा तो आपसे यही निवेदन है भैया, ये जो पूरा गिरोह है इसका भंडाफोड़ हो, एस I T जांच हो। मैं अपने माननीय श्री धन सिंह रावत जी से भी और माननीय पुष्कर सिंह धामी जी से भी निवेदन करता हूँ, इन अधिकारियों के खिलाफ, इस गिरोह के खिलाफ एस I T जाँच हो। हमने कंप्लेन सब जगह दे दी है और हम कहते हैं कि आपने हमारी कमेटी भंग करी है, चलो पहली बात तो आप आके हमारी जांच करो, हमने बिल्कुल नियम अनुसार चुनाव करा रखा है। यदि नियमानुसार चुनाव नहीं करा रखा है, आप आओ चुनाव कराओ और चले जाओ। हमारी प्रबंध समिति में सत्रह सदस्य हैं, सत्रह सदस्यों में से किसी में भी कोई विवाद नहीं है। हमारे सत्रह के सत्रह सदस्य ही आपस में एक दूसरे को अध्यक्ष प्रबंधक सब मानते हैं, सब पूरी दिल से काम करते हैं। तो मैं तो भैया मीडिया से यही कहूँगा कि इन अधिकारियों के खिलाफ एसआईटी जांच हो, जिसमें ये भिक्कम सिंह तो सबसे बड़ा एक राक्षस हो रहा है आज के टाइम पे, जो पूरे गिरोह को चला रहे हैं ये। और इसमें हमारे आसपास के स्कूलों के प्रधानाचार्य भी और प्रबंधक भी मिले हुए हैं, जो स्कूलों में कब्जा करते हैं और वैकेंसियाँ भरते हैं और एक मोटा करोड़ों रुपए का गेम खेलते हैं, जिसकी आवाज़ इस टाइम कोई भी उठाने को तैयार नहीं है। लेकिन ये हमारी प्रबंध समिति, जो कि अग्रसेन महाराज जी के हम सब इसमें सत्रह के सत्रह सदस्य हैं, हम पूरे जोर शोर से इसका मुद्दे को उठाएंगे और इन्हें, इनके खिलाफ जांच करा के इन्हें जेल भिजवाने का काम करेंगे, इसमें चाहे कोई भी हो।
बाबूजी, Rachit Agarwal जी ने कहा कि एसआईटी जांच की मांग करते हैं, तो एक लास्ट कंक्लूडिंग स्टेटमेंट ले लेते हैं आपका। पूरा प्रकरण एक समझ चुके हैं, जनता भी दर्शक भी समझ चुके हैं, तो क्या मांग है आपकी, क्या चाहते हो इसमें कि तुरंत तत्काल से क्या पार, क्या कार्रवाई हो इसमें?
सबसे पहला स्टेप तो ये होना चाहिए कि जो प्रबंध संचालक इन्होंने नियुक्त किया उसकी पावर सीज होनी चाहिए। वो केवल और केवल सैलरी निकलवाने का काम करे, इसके अलावा वो किसी भी काम में संस्था के कोई हस्तक्षेप न करे। जैसी संस्था चल रही है वैसे चलने दें। अगर हमारे यहाँ संस्था में कहीं भी कोई वित्तीय घालमेल पाया जाता है तो उसकी जिम्मेदारी हम लेने को तैयार हैं। हमारी संस्था में ऐसे हमारे प्रबंधक, आप देखिए क्या 20 लाख रुपए उन्होंने डोनेट करा है इस संस्था को, वो पैसे खाएंगे। और ये ऐसा नहीं है एटीजी में कर रखा है, नंबर एक में पचास लाख रुपए पीछे डिग्री कॉलेज बनाया हमने।
हमारी संस्था का हर सदस्य की संस्था में बिल्डिंग बनानी होती है, फर्नीचर लाना होता है, वो इतने काम होते हैं। आप देखो कितने सारे नए रूम बन रहे हैं, ऑफिस बनता है, मेंटेन कर लेंगे। हम संस्था के सब सदस्य आपस में पैसे दे दे के इकट्ठे करके इस, इसको निर्माण करते हैं, कहीं से डोनेशन लाते हैं। और हमारे तो अध्यक्ष जी और प्रबंधक जी इतने अच्छे हैं कि पचास पचास लाख रुपए तक का पीछे आप देखो छोटे बच्चों का स्कूल के सिर्फ पाँच सौ रुपये की फीस में इंग्लिश मीडियम में बच्चा स्कूल पढ़ रहा है, डिग्री कॉलेज गर्ल्स का बना है। कहाँ से आ रहे हैं पैसे? हम संस्था के लोग अपने पास से पैसे इकट्ठे कर करके इस काम को कर रहे हैं। लेकिन ये जो एक गिरोह है ना, जो इन संस्थाओं को कब्जाना चाहता है, ये इसकी निगाह भी अब हमारे स्कूल में पड़ गई है। लेकिन हम इन्हें कामयाब नहीं होने देने के। इसमें यदि कोई भी अधिकारी मिला हुआ होगा, हम उसका पुतला भी फूकेंगे, पूरी जोर शोर से आवाज़ करेंगे। या तो ये जल्द से जल्द इसमें निकारण करें, वरना हम मुख्यमंत्री जी के यहाँ भी जाके हमें धरना देना पड़ा, हम इसमें जाके वहाँ बैठ के धरना देंगे और इसकी जाँच करा के छोड़ेंगे। अब की बार ये इन्हें छोड़ने का बिल्कुल मन नहीं है हमारा। ये।
आप इस खबर के बारे में क्या बोलते हैं? एक एसआईटी जांच की मांग हो रही है और जो है रस्साकशी चल रही है, आप इस खबर के बारे में क्या बोलते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। मेरा नाम है आशीष शर्मा, आप देख रहे हैं the NEWSWALA NETWORK। धन्यवाद।